नमस्कार दोस्तों, क्रियेटिव मैक्स इस चैनल में आप सबका हर्विक्स ओगत है, आज हमें देखने वाले एट स्टैंडर मैथेमेटिक्स का फर्स्ट चाप्टर जिसका नाम ही रैशनल और इर्रैशनल नंबर, उसमें से फैक्टिस सेट नंबर 1.3 के बारे में आज हमें देखें, इस पर्स नंबर का फर्स्ट है, रैट तिर फॉलिंग रैशनल नंबर इन डेसिमेल फोर्ट, इन्हें डेसिमेल फोर्ट में लाना है, उसके लिए आमें डिवाइड करना आता चाहिए, उसकी लिए क्या करना पाड़िका, 9 को 37 से डिवाइड करेंगे, 37 से इसको से इसके लिए आपे 37 का टेबल मालूम चाहिए अगर 37 का टेबल नहीं मालूम होगा तो हम क्या करेगी इस तरह से 37 का टेबल लिएक बाज में और उसके बार हम क्या कर सकते इसे दिवाइड दोने देखिए 9 नहीं आता 37 के टेबल में तो मैं याँ 0 बढ़ाता हो 90 करता हो अगर मैं यह जिरो पड़ा रहो तो मुझे यह जिरो के पाद एक क्वाइट देना है ओके यह तो हमें मालू है अभी 37 के टेबल में 90 आते का नहीं 37 तूदा 74 तो 37 तूदा 74 माइनस करेंगे जिरो में से 4 तो नहीं जाते 10 में से 4 गें 6 एक यह आपने लिया 9 के बाद 9 में से 7 और 8 गें 60 लेगे इसका मतलब 90 माइनस 74 इस इकल टो 16 अब इसके बाद और एक जिरो लेगे क्योंकि 37 के टेबल में 60 नहीं जाते चोटा नमबर है 160 देखे 185 तो बड़ा नमबर है 37 4 जा 148 तो 37 4 जा 148 गें पिर माइनस करेंगे 10 में से 8 गें 2 इधर आया 1 6 में से 5 गें 1 12 आया एक 0 बढ़ाया देखे 37 3 जा 111 देखे 120 में से 111 में कितने रह गें 9 तो एक 0 बढ़ाया हमारा पहला 90 इधर फेर से आया तो इसका मतलब 37 2 जा 74 हम लिखेंगे और यह दोनों का माइनस किया तो 16 फिर से आता है इसका मतलब 243 243 ऐसा आते ही जाएगा तो हम लिख सकते 9 upon 37 is equal to 0.243 243 इसका repetition है तो 0.243 के सिर्की उपराई से लाएगा जिसे बार रहे थे ओके 0.243 बार इस तरह से यह हमारा अंसर आएगा एकदम असा आए खाले हमें क्या करना है डिवाइशन करना है उसके बाद देखे 18 upon 42 अभी 18 और 42 को हम simplest form में लाएगे किस तरह से 18 और 42 किसकी डेबल में आता है 6 क्या आता है तो 6 3 दा 18 और 6 7 दा 42 तो इसका मतलब 7 से किसी डिवाइट करना है 3 को डिवाइट करना है 7 के डेबल में 3 नहीं आते 0 आता है पॉइंट ने का और यहा लिए 0 7 4 दा 28 30 में से 20 गए 2 रहे गए एक 0 बढ़ा है अभी 7 और 7 7 7 2 दा 14 7 2 दा 14 20 में से 14 गए 6 लिए और एक 0 बढ़ा है अभी 7 8 दा 56 ओके फिर 60 में से 56 गए 4 एक 0 बढ़ा है फिर 75 दा 35 40 में से 35 गए 5 एक 0 बढ़ा है 7 7 दा 49 50 में से 7 गए 3 एक 0 बढ़ा है देखिए यह 30 रिपीट आगा अभी मीचे वाला सब रिपीट आएगा कि 34 आ 28 इसका मतलब देखिए हमेरे पास क्या आशर आता है 0.428571 इसका क्या होता है रिपीटेशन होता है तो हम रिख सकते 18 अपॉन 42 is equal to 0.428571 इसके उपर एक बार तो इस तरह से हमें दो क्रेशन देखे इसी के तरह हम बाकी जो और रिमेनिंग क्वेश्चन है वो सौल कर सकते हैं तो आपको यह वीडियो अच्छी तरह से समझ में आई होगी अगर कोई प्राब्लम होगा डाउट होगा तो फिर से रिव होचे ऐसा आपको लगता होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं और उसके बाजियो में होने वाला बेल का बटन दबाते हैं तो हमने अपलोड की हुगी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाईल पर जल से जल पहुचेगे और आप घर बेटे आसानी से मैच सीख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में हम देखेगे अगली एक्सरसाइज या फिर अगला चाप्टर थैंक्यू